नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के परिवहन व्यवस्था के महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपको आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब से प्रारंभ की गई थी? भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब से प्रारंभ की गई थी? ऑप्शन आपके सामने, ए 1925, बी 1911, सी अठारह सौ तिरपन या फिर डी 1945। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1911 में भारत में वायु परिवहन की शुरुआत हुई थी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जीटी रोड कहाँ से कहाँ तक विस्तारित है? जीटी रोड कहाँ से कहाँ तक विस्तारित है? ऑप्शन दिल्ली से बम्बई, ऑप्शन बी है दिल्ली से कोलकाता, ऑप्शन सी है अमृतसर से कोलकाता, ऑप्शन डी है दिल्ली से अमृतसर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अमृतसर से कोलकाता तक विस्तारित है। दोस्तों, यह दो भागों में डिवाइडेड है, एक अमृतसर से दिल्ली तक और ये एक नंबर नेशनल हाईवे एक कहलाता है और एक दूसरा है दिल्ली से कोलकाता तक। दोस्तों, यह नेशनल हाईवे टू कहलाता है। यह दो भागों में बट गया और दोस्तों इसको शेर शाह सूरी द्वारा बनवाया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? Option A national highway one, national highway five, ये नेशनल हाईवे फोर्टी सेवन या फिर नेशनल हाईवे सेवन। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी या नेशनल हाईवे सेवन। यह भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो कि बनारस, बनारस से कहाँ जाता है? कन्याकुमारी तक जाता है। बनारस से कन्याकुमारी तक जाता है।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, जबलपुर को जयपुर से कौन सा राजमार्ग जोड़ता है? कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जोड़ता है जयपुर से जबलपुर या जबलपुर से जयपुर? ऑप्शन है national highway seven, national highway eight, national highway twelve और नेशनल हाईवे नाइन। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नेशनल हाईवे बारह, यह जबलपुर से जयपुर को जोड़ता है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग का चौराहा किस शहर को कहा जाता है? राष्ट्रीय राजमार्ग का चौराहा किस शहर को कहा जाता है? Option A Nagpur, option B Kanpur, option C Jhansi, option D Delhi. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कानपुर को राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कहा जाता है। दोस्तों कानपुर शहर में राष्ट्रीय राजमार्ग ऐसे गुजरे हैं, यहाँ पर इसको चौराहा बोला जाता है। इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे ऊंची सड़क किस राज्य में विस्तारित है? विश्व की सबसे ऊंची सड़क किस राज्य में विस्तारित है? Option A Jammu Kashmir, option B Punjab, option C Sikkim, option D है असम। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जम्मू कश्मीर। यह लद्दाख और लेह मार्ग कहलाता है, जो कि सब विश्व का सबसे ऊंचा है। कौन सा? लेह से लद्दाख तक जाता है, लेह लद्दाख राजमार्ग के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किस परिवहन से होता है? भारत का सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किस परिवहन से होता है? ऑप्शन ए सड़क परिवहन, ऑप्शन बी जल परिवहन, ऑप्शन सी वायु परिवहन या फिर ऑप्शन डी रेल परिवहन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जल परिवहन। दोस्तों जल परिवहन से ही भारत का विदेशियों के साथ व्यापार होता है, लगभग 99% तक जल परिवहन से होता है, 99% तक जल परिवहन से होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? Option A 1955, option B 1925, option C 1930 या ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिरपन।
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में भारत का वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? Option A Agra, option B Mathura, option C Bina या ऑप्शन डी मुंबई। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन मथुरा है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? Option A Kharagpur, option B Itarsi, option C Gorakhpur या ऑप्शन डी बीना। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गोरखपुर। दोस्तों गोरखपुर भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है। दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।